मैं सुभी देशबासियों से अग्रह करती हूँ कि वे मोहिला सोशक्तिकरण को प्रत्थ मिक्ता दे मैं चाहूंगी कि हमारी बेहने और बेटियां साहुष के साथ हार तरह की चुनोतियों का सामना करें और जीबन में आगे बढ़ें मोहिला का विकास स्वाधिनता संग्राम के आदर समय सामिल है प्यारे देशबासियों सोतंतरता दिबस हमारे लिए अपने इतिहास से पुनो जूड़ने का अफसर होता है यह हमारे बुर्तमान का अकलन करने और भविश्चो की रहा मनाने के बारे में चिंतन करने का अफसर भी है आज हम देख रहे हैं कि भारत ने ना के बुल विश्चो मंच पर अपना यथाचित स्थान बनाया है बलकि अंतराश्ट्य विवस्ता में अपनी प्रतिष्ठा को बढ़ाया भी है आपनी जात्राओं और प्रभासी भारतियों के साथ बाच्चित के दोरान मैंने आपने देश के प्रती उनमें एक नाया विश्वास्त था गोरव का भाव देखा आए भारत पुरी दुनिया में विगास की लख्यों और मानुवियो सहयोक को बढ़ावा देने में मत्त पुन भूमी का निभारा आए भारत ने अंतराश्ट्य मंचे पर अग्रणी स्थान बनाया है तथा G20 देशों की अध्यक्यता का दाइत्य भी संबाला है चुंकि G20 समुहों दुनिया की दो तिहाई जनो संख्या का प्रतिनिद्ध्यतों करता है इसलिए ये हमारे लिए व्यशिक प्राथमिक्ताओं को सही दिशा में ले जाने का एक अधित्य अवसर है G20 की अध्यक्ता के मध्धम से भारत ब्यापार और बीद के चेत्रों में हो रही निर्नोयों को न्याय संगत प्रगती की और ले जाने में प्रयाश्रों थे ब्यापार और बीद के अलावा मानो विकास से जुड़े विशोयभी कार्यों सुची में सामिल किये गे है एसे के मुद्धे जो पूरे मानवता के लिए मौत पुण है और किसी भोगोलिक सिमा से बंदे हुए नहीं है मुझे विश्वासे की भारत के प्रभावी ने तृत्तों के साथ G20 के सद्दस्देश उन मर्चमपर उपयोगी कारवाई को आगे बढ़ाएंगे भारत की G20 की अध्यक्ता में एक नई वाद ये है कि डिपलोमासी को जमिन से जोड़ा गिया है एक अंतरास्टे और आज नहीं गतिविती में लोगों की भागीदारी को प्रशाहित करने के लिए आपनी तरह का पहला अवियान चलाया गिया है उधारण के लिए एदेखकार मुझे अच्छा लगा कि स्कूलों और कोलेजों में G20 से जुड़े विशयोपर आयोजित की जा रही गोती बिधियों में विद्धाती उस्साह पूर्वग भाग ले रहे है G20 से जुड़े कार्यक्रम के बारे में सभी नागोरीकों में बहुत उस्साह देखने को मिल रहा है